Hello friends, आपका B A M S first year channel में स्वागत है। इसके प्रीवियस वीडियो में हमने Vata Dosha का जो दूसरा सब टाइप था उदान वायु, वो देखा था। आज हम vyan Vayu देखेंगे। तो vyan Vayu में आपको सबसे पहला रेफरेंस मिलता है चरक का। तो देहम व्यापनोति सर्वतो व्यानः शीघ्र गति नृणाम गति प्रसरण आक्षेप निमेष आदि क्रिय सदा। देहम व्यापनोति सर्वम मतलब कि पूरे शरीर में वो व्याप्त है, स्प्रेड हुआ हुआ है। व्यानः शीघ्र गति नृणाम मतलब कि जो उसकी मूवमेंट है वो स्विफ्ट मूवमेंट है, वो तेज़ी से उसकी मूवमेंट है, ठीक है। Vyan has swift movement and spreads all over the body. फिर दूसरी लाइन में उसके फंक्शन बताए हैं, गति, प्रसरण, आक्षेप, निमेष आदि क्रिय सदा। गति, गति का मतलब है मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है vyan Vayu. प्रसरण मतलब एक्सटेंशन, आक्षेप मतलब कॉन्ट्रैक्शन, निमेष मतलब कि आईलिड्स का बंद होना, ब्लिंकिंग ऑफ आइज आदि क्रिय सदा मतलब और भी इसकी, इसके फंक्शन है, ठीक है। तो आपको ये श्लोक याद रखना है। देहम व्यापनोति सर्वतु व्यानः शीघ्र गति नृणाम गति प्रसरण आक्षेप निमेष आदि क्रिय सदा। और एक दूसरी बात कि आपको नोट्स और क्विज़ के लिए टेलीग्राम चैनल की लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अगर आप चाहते हैं कि क्विज़ अटेंड करें या इसके नोट्स आपको मिले तो आपको टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। दूसरा जो हमें रेफरेंस मिलता है वो सुश्रुत का मिलता है। कृत्स्न देहचरो व्यानो रस संवहन उद्यतः स्वेद आश्रुक स्रावणश्चापि पंचदा चेष्टयतपि। कृत्स्न, कृत्स्न का मतलब है पूरे शरीर में, कृत्स्न मतलब पूरे में, होल, देह चरो मतलब पूरे शरीर में वो व्याप्त है। चरो, चरो का मतलब होता है वो ट्रैवल करता है, मूविंग, ठीक है। कृत्स्न देह चरो मतलब व्यान travels all over the body. रस संवहन उद्यतः, वैसे अगर हम रस को मॉडर्न के साथ कोरिलेट करें तो रस का मतलब होता है प्लाज्मा, लेकिन हम यहाँ रस का मतलब ब्लड लेंगे कि वो सर्कुलेट करता है रस मतलब कि ब्लड को। फिर उसके फंक्शन बताए हैं, स्वेद आश्रुक स्रावणश्चापि पंचदा चेष्टयतपि। पहले तो स्वेद, स्वेद को बॉडी से एलिमिनेट करता है, मतलब एलिमिनेट स्वेद। आश्रुक स्रावण, आश्रुक, आश्रुक जो है वो ब्लड का सिनोनिम्स है, तो and helps flow of blood. फिर स्रावणश्चापि, आश्रुक स्रावणश्चापि मतलब ब्लड के फ्लो को मेंटेन करता है। फिर पंचदा चेष्टयतपि मतलब पांच काइंड के एक्शन को परफॉर्म करता है। वो पांच टाइप के एक्शन कौन से हैं? तो मूवमेंट, फ्लेक्शन, एक्सटेंशन, ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ आईलिड्स, ठीक है।
अकॉर्डिंग टू अष्टांग हृदय, व्यानो हृदय स्थितः कृत्स्न देहचारी महाजवः गति, यहाँ पे संधि है, गति, अपक्षेपण, उत्क्षेपण, निमेष, उन्मेष आदि काः प्रायः सर्वाः क्रियास्तस्मिन् प्रतिबद्धाः शरीरिणाम। अष्टांग हृदय के सूत्रस्थान में हमें मिलता है व्यानो हृदय स्थितः, मतलब आगे हम दो देख चुके हैं, अकॉर्डिंग टू चरक और अकॉर्डिंग टू सुश्रुत, दोनों ने ऐसा बोला है कि व्यान पूरे शरीर में व्याप्त है, ठीक है। बट अष्टांग हृदय के अकॉर्डिंग व्यान जो है वो हृदय स्थित हार्ट में लोकेटेड है। तो क्वेश्चन ऐसा ही आता है कि व्यान की जो साइट है वो हार्ट किसने बोली है, तो आपको पता होना चाहिए कि वाग्भट ने बोली है, तो अकॉर्डिंग टू अष्टांग हृदय। फिर उन्होंने बोला है कृत्स्न देहचारी महाजवह, मतलब लोकेशन मेन साइट हार्ट है कि हार्ट में स्थित है। फिर कृत्स्न देहचारी कि पूरे बॉडी में मूव करता है with high velocity, high speed. कृत्स्न देहचारी महाजवह, महाजव का मतलब है ग्रेट स्पीड से। कृत्स्न देहचारी महाजव की moves all over the body in great speed. फिर उसके फंक्शन बताए हैं, गति मतलब कि मूवमेंट, अपक्षेपण मतलब फ्लेक्शन, उत्क्षेपण मतलब एक्सटेंशन, निमेष और उन्मेष। निमेष का मतलब है आईलिड का बंद होना और उन्मेष मतलब ओपनिंग ऑफ आईलिड्स। तो निमेष और उन्मेष, opening and closing of the eyelid आदि कहा। और भी इसके फंक्शन है। प्रायः सर्वाः क्रियास्तस्मिन् प्रतिबद्धाः शरीरिणाम। प्रायः का मतलब होता है कि जनरली, मतलब जनरली व्यान क्या कर, किसके साथ रिलेटेड है, एक्सेप्शन हो सकते हैं बट जनरली क्या है, तो जो बॉडी की जो सारी एक्टिविटी है उसके, उसको रेगुलेट करने में vyan Vayu रिस्पॉन्सिबल है। प्रायः सर्वाः क्रिया तस्मिन् प्रतिबद्धाः शरीरिणाम, मतलब सारी क्रियाएं जो शरीर के साथ रिलेटेड है उसको रेगुलेट करने में vyan Vayu हेल्प करता है, ठीक है। Generally all the all the body activities are regulated by vyan Vayu. इसके बाद ये जो कोटेशन है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसका रेफरेंस हमें चरक के चिकित्सा स्थान में और अष्टांग हृदय के शारीर स्थान में मिलता है। इसे हम आयुर्वेदिक ब्लड सर्कुलेशन भी कहते हैं, ठीक है। तो आपको ये याद ही होनी चाहिए। व्यानेन रस धातुर्हि विक्षेपोचित कर्मणा युगपत् सर्वत्र अर्जस्त्रम देहम विक्षिप्यते सदा। तो इसमें पहले vyan Vayu का फंक्शन बताया है, सर्कुलेशन से रिलेटेड है। रस धातुर ही विक्षेपोचित कर्मणा, मतलब मैंने बताया कि यहाँ रस का मतलब हम सिर्फ प्लाज्मा नहीं लेंगे, रस मतलब ब्लड लेंगे। तो ब्लड विक्षेपो, रस धातु ही मतलब कि ब्लड की बात कर रहे हैं। विक्षेपोचित कर्मणा, विक्षेप का मतलब होता है फेंकना, थ्रो। पर रस को कहाँ फेंक रहा है वो? इनटू सर्कुलेशन, मतलब सर्कुलेशन में वो फेंकने का काम कर रहा है vyan Vayu. और ये काम कैसा है? तो युगपद सर्वत्रो अर्जस्त्रम, मतलब कि हमेशा। युगपद का मतलब है एक साथ करता है, सर्वत्र मतलब एवरीवेयर, अर्जस्त्रम मतलब कि बिना थके वो करता है, कंटिन्यूअसली करता है, ठीक है। देहम विक्षिप्यते सदा मतलब ये काम चलते रहते हैं उसका, performing the function of throwing मतलब कि रस इंक्लूडिंग रक्त मतलब कि ब्लड की बात कर रहे हैं, उसका मतलब इसको क्या करता है तो always everywhere continuously and simultaneously thrown in the body by Vyan Vayu performing the function of throwing. ये आपको याद होना चाहिए। व्यानेन रस धातुर्हि विक्षेपोचित कर्मणा युगपत् सर्वत्र अर्जस्रम देहम विक्षिप्यते सदा। मतलब vyan vayu जो है वो रस मतलब कि हम यहाँ पे ब्लड से ही रिलेट करेंगे कि ब्लड को सर्कुलेशन में हमेशा कंटिन्यूअसली साइमल्टेनियसली फेंकने का काम करता है, ठीक है। तो इसका जो मेन फंक्शन है वो विक्षेप, विक्षेप का मतलब है फेंकना। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like share and subscribe the channel.